हेलो गाइस, आज का जो टॉपिक है हमारा वो है browser. तो browser में हम सबसे पहले स्टडी करेंगे कि what is the browser, means इसकी डेफिनेशन, और ये हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है और हम इसका यूज़ कंटिन्यूसली क्यों कर रहे हैं। हर फील्ड में browser का यूज़ होता है, बिना इसके कोई भी इंफॉर्मेशन को फाइंड आउट नहीं किया जा सकता। तो first of all, what is browser? A computer program with a graphical user interface for displaying HTML file used to navigate the World Wide Web. ये कभी भी अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए हमें एक रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, कहाँ पर? Browser में। तो अगर आप browser में कोई रिक्वेस्ट लिखते हो तो वो कहाँ जाएगी? वर्ल्ड Wide Web के पास, यानी डब्ल्यू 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 के पास। और वहाँ पे अगर वो फाइल अवेलेबल होगी तो वो आपको एच टी टी पी, जो हमने प्रीवियस में पढ़ा है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल के थ्रू, वो आपके सिस्टम में प्रोवाइड करा दी जाएगी। और ये browser क्या होते हैं? G U I means graphical user interface. तो देखिए कुछ इस ढंग से है, पहचाना आपने क्या है ये? ये है गूगल। ऐसे ही इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है, मोजिला होता है, बहुत सारे browser होते हैं। ऐसे नहीं कि पर्टिकुलर एक ही browser होता है, डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के browser होते हैं। तो हम सबसे पहले फीचर्स देखते हैं, इसके फीचर्स क्या हैं। तो अगर फीचर्स की बात की जाए कि हम browser क्यों इस्तेमाल करते हैं, उसमें ऐसी क्या खास बात है, तो सबसे पहले इंटेलिजेंट सर्च सजेशन, ये आपको बताता है कि अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो इंफॉर्मेशन वर्ल्ड में बहुत सारी है, तो कौन सी इंफॉर्मेशन आपके लिए बेटर रहेगी, तो ये सजेशन देता है। बेटर फाइंड ऑन पेज, आपके लिए सही पेज फाइंड आउट करता है। इंक्रीज परफॉर्मेंस, आप जो परफॉर्मेंस इसकी बहुत इंक्रीज हो जाती है इंफॉर्मेशन फाइंड आउट करने की, हर एक चीज़ की। साथ में वीडियो भी आपको प्रोवाइड करा देता है, अगर आपको थ्योरी समझ नहीं आती तो वीडियो भी देख सकते हैं। स्मार्ट एड्रेस बार, स्मार्ट होता है क्योंकि अगर आपने जो चीज़ डाली उससे रिलेटेड कुछ भी चीज़ होगी वो आपके सामने शो कर देगा, चाहे वो टेक्स्ट हो चाहे वो वीडियो हो। Reader mode for viewing and unclutter of the web page, ठीक है, आप कोई सी भी मोड में जाकर इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं। History views and private browsing, कुछ भी आप अगर कोई डेटा अगर आपने एक्सेस किया, नेक्स्ट डे आए और आपको पता नहीं कि आपने क्या एक्सेस किया, आप हिस्ट्री में जाके इसकी इंफॉर्मेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए हमारे पास बहुत टाइप के browser होते हैं, Internet Explorer, Chrome, Firefox, Safari, Tor, अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ browser की। Browser के भी टाइप होते हैं। पहला होता है ग्राफिकल और दूसरा होता है टेक्स्ट बेस्ड वेब। तो first of all graphical browser की हिस्ट्री के बारे में देखते हैं। ग्राफिकल Browser के वर्ड पे ही जाइए, ये क्या कह रहा है? ग्राफिकल यानी जिसके अंदर ग्राफिक्स आते हैं, वो browser जो आपको इंफॉर्मेशन ग्राफिक्स के थ्रू प्रोवाइड कराता है, वीडियो के थ्रू प्रोवाइड कराता है। देखिए, graphical browser display and manipulate a computer model by accessing data indicative of features and the geometric characteristics of the model. इसके अंदर कोई भी ऐसी चीज नहीं है कि आपको समझ में ना आए, सब ग्राफिक्स के थ्रू। अगर कोई टेक्स्ट है, अगर वो आपको समझ नहीं आ रहा तो किसी पिक्चर वीडियो को देख लो तो आपको इजी वे में समझ में आ जाता है। देखिए ग्राफिकल Browser कौन कौन से होते हैं। फॉर एग्जाम्पल है हमारे पास क्रोम हो गया, सफारी हो गया, जिसके अंदर हम वीडियो भी एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, देखिए कुछ इस ढंग से हमारा ग्राफिकल Browser दिखता है। इसमें क्या क्या चीज है, इसके अंदर देखिए आपके पास कलरफुल टेक्स्ट है, इमेजेस हैं। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो यूट्यूब की वीडियो भी निकल सकती है। ठीक है, कलरफुल website आती है। तो इसके अंदर ग्राफिक्स में ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ ब्लैक कलर के टेक्स्ट आते हैं, नो, इसके अंदर आपके हर एक टाइप की इंफॉर्मेशन आ सकती है। ऑडियो, वीडियो, कलरफुल इमेजेस, ठीक है, टेक्स्ट, टेक्स्ट भी कलरफुल होते हैं। अब देखिए कौन कौन से हैं हमारे पास। गूगल क्रोम है, आप जानते ही हैं, फायरफॉक्स, ओपेरा, क्रोमियम, ये बहुत से ऐसे ग्राफिकल आपके पास Browser हैं जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब टेक्स्ट बेस्ड Web Browser, आपने न्यूज़पेपर पढ़ा है? ऑब्वियसली सबने न्यूज़पेपर देखा होगा कि न्यूज़पेपर होता कैसा है। न्यूज़पेपर में क्या होते हैं, अगर देखा जाए तो अगर ब्लैक कलर के न्यूज़पेपर में सिर्फ ब्लैक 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 दिखता है, ठीक है, और टेक्स्ट टेक्स्ट, तो वैसे ही टेक्स्ट बेस्ड Web Browser में जैसे आपकी बुक्स में इन सब में होती है तो सिर्फ टेक्स्ट ही होते हैं। तो web browser that render only the text on web page, इसमें कोई ग्राफिक्स नहीं होता, ये ग्राफिक्स को इग्नोर करता है, इसमें सिर्फ टेक्स्ट होता है। तो इसमें देखिए कैसा दिखता है। एक लिनक्स है हमारे पास Browser, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट है। देखिए आपके सामने इमेज है, इसमें सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट नजर आ रहा है। क्या इसके अंदर ऑडियो है, क्या इसके अंदर वीडियो है, क्या इसके अंदर पिक्चर्स है? नो, नहीं है। अदर एग्जाम्पल में देखिए, अदर एग्जाम्पल में हमारे जो टेक्स्ट मॉडल में होते हैं, the text mode, Chrome extension, Textise, Mozilla add on, image block Mozilla, ये ऐसे Browser है जिसके अंदर सिर्फ टेक्स्ट शो होते हैं और कल इमेजेस, वीडियो नहीं। अब डिफरेंस क्या है दोनों में? ऑब्वियसली आप जानते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है। एक जो ग्राफिक्स और पिक्चर्स शो करता है और दूसरा जो ग्राफिक्स पिक्चर को इग्नोर करता है। टेक्स्ट बेस्ड तो इग्नोर करता है और ग्राफिक्स Browser शो करता है, इमेज, ऑडियो, वीडियो सारे। तो सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस तो यही है। अब एनोनिमस Browser क्या होता है? ओ, ये है टॉर। देखो ये प्याज की तरह है, अनियन की तरह, ठीक है, एक के ऊपर एक लेयर होती है। तो ये टॉर जो Browser होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, anonymous web browsing refer to the utilization of the WWW that hide a user personally जो इंफॉर्मेशन होती है, जो आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन होती है, वो जो विजिट करता है उसकी इंफॉर्मेशन को छुपा लेते हैं। Anonymous web browser can be achieved via proxy server, virtual private network and other anonymity program such as Tor. Tor एक क्या है, हैकर्स और क्रैकर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसे हम डार्क वेब कहते हैं, जहां पे लोग बहुत गलत काम करते हैं। बहुत से ऐसे हैकर्स होते हैं जो अपनी आइडेंटिटी को छुपाकर वर्क करते हैं। तो ये क्या होता है, एनोनिमस Browser होते हैं। नेक्स्ट है प्राइवेट ब्राउजिंग। प्राइवेट ब्राउजिंग या प्राइवेट विंडो भी कह सकते हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि आपके पर्सनल इंफॉर्मेशन स्टोर होती है और जैसे ही आप इसको बंद कर देते हैं तो इसकी हिस्ट्री क्लीन हो जाती है। कैसे? तो यहाँ पे देखिए, the private window incognito mode in a internet browser setting that prevent browsing history from the being store, यानी रोकता है। आप देखते हैं जब इंटरनेट आप यूज करते हैं क्रोम में, तो आप इसके हिस्ट्री में जाइए, तो हिस्ट्री के अंदर देखिए कि जो जो चीज आपने ओपन की है वो सब उसके अंदर मेंशन होती है। तो जो इसे हम कुकीज कहते हैं, तो आपकी इंफॉर्मेशन स्टोर हो जाती है। लेकिन आप चाहते हो कि इंफॉर्मेशन स्टोर ना हो तो आप पर्सनली आप यूज कर सकते हो, कोई आपकी इंफॉर्मेशन को ना देख सके। तो normally when you visit any web page, any text, pictures and cookies required by the page are store locally और your computer. कोई भी ऑब्वियसली सब जानते ही हैं। तो incognito mode forget this data, इस डेटा को ये क्या करता है, फॉरगेट करता है। और जब हम का यूज करके क्लोज कर देते हैं तो does not store it at all, यानी ये कोई भी इंफॉर्मेशन को स्टोर नहीं करता। इनकॉग्निटो मोड को हम देखते हैं, the incognito mode in private browsing that does not leave as many track, it can erase temporary data that is captured by the PC और device you are using. तो ये सारी चीजें होती हैं कि आप कभी भी इंटरनेट यूज करते हो तो याद रखिएगा, आप सोचते हो कि हमारा कोई देख नहीं सकता इंफॉर्मेशन को, तो ये तो एक पार्ट है कि आपने जो यूज किया है तो आपके क्रोम में ये सेव हो जाता है हिस्ट्री में। इसके अलावा भी इंटरनेट टेम्परेरी फाइल होती है, कुकीज़ होती है, और कुकीज़ भी फाइव टाइप की होती है अलग अलग। अगर आप होशियार हो तो इंटरनेट वाले भी डेढ़ होशियार होते हैं, आपकी फाइल कहीं से भी निकाल सकते हैं कि बच्चे ने क्या देखा है, बच्चे ने क्या किया इंटरनेट पे, सारे टास्क। तो इसीलिए सोच समझ के टास्क कंप्लीट करना चाहिए या अपना वर्क करना चाहिए। आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में।
We die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.